नमस्कार दोस्तों स्वागत है आपका अपने चैनल यहां पर आपको यह नया काम नजर आ रहा होगा यहां पर जो लास्ट टाइम आपने पिलर देखे थे तो इन पिलर के उपर अभी यहां गड़र पूरी तरह से लग चुका है और गड़र को आपस में कनेक्ट किया रहा है और भी यहां के मतलब मदनपूर खादर गाओं की सा काफी ज्यादा काम हुआ है तो आज मैं आपको पूरी डीटेल देने वाला हूं तो वीडियो पर लाश्ट तक बने रहना वीडियो पसंद आएगी तो वीडियो पर एक लाइक करके अपने दोस्टों के साथ सेर जरूर करना वीडियो काफी दिन बाद आ रही है क्यूंकि म अपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर दबाना तो वीडियो स्टार्ट करते हैं दोस्तों अभी हम आली गाउं जैतपुर क्रॉसिंग के पास में और सामने जो रोड आप देख रहे हैं ये जाता है क्यलेंदी कुंच की साइड इस रोड को काफी दिन से बंद किया गया है यहाँ पर अर्थवर्क किया जा रहा है इसमें से कि यहाँ पर जो सॉयल फीलिंग का काम है वह कंप्लीट हो चुका है अब यहाँ पर लेयरिंग का काम चल रहा है जिसमें की लाल पत्तर की लेयर को चड़ाना है यहाँ तक आप देखेंगे तो तीन लेयर पड़ चुकी है और आगे की साइड में जो आप देख रहे हैं यहाँ पर आभी सॉयल फीलिंग और कॉम्प और ये वाला रोड कैलंडी कुंच से फरीदाबाद की साइड को बनाया जा रहा है जिसमें कि यहाँ पर आप देखेंगे तो इस रोड को बना लिया गया है और कई जगाओं पर काम चल रहा है आगे मैं आपको सारे डीटेल देने वाला हूँ तो वीडियो पर लाफ्ट तक है जी तो आप सामने की साइड में देखेंगे लाल पत्थर की लेरिंग का काम किया जा रहा है वहीं आपर दोनों साइड में भी लेरिंग का काम अभी हाल ही में किया गया है और साथ में यहाँ पर क्रेस्ट पेरियर को दोनों साइड लगाने का काम भी कुछ पैच में किया गया है लास्ट टाइम के मुकाबले यहाँ पर आपको सबसे बड़ा काम जो है वो यह नजर आने वारा है कि आप जो सामने गर्डर देख रहे हैं यहाँ पर इन सारे पिलर को गर्डर के माध्यम से आपस में कनेक्ट कर लिया गया है अब इन गर्डर को आपस में कनेक्ट किया जाना है जिसका के काम यहाँ पर किया जा रहा है और सामने की साइड में आली ड्रेन के उपर एक नया पूल बनाया गया है जो की मीठा पूर से केलेंदी कुंच की साइड के सर्विस रोड को आपस में जोड़ीगा अब हम चलेंगे मीठा पूर की साइड और मीठा पूर की साइड में भी काफी काम हुआ है तो आज हम आपको अपडेट उसकी देने वाले हैं वीडियो प्लाश्ट तक बने रहना वीडियो पसंद आएगी तो वीडियो को एक लाइक करके अपने दोस्तों के साथ सेयर करना और अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर दबाना अभी हम मीठापूर गोल चक्कर के पास पहुँच चुके हैं और यहाँ पर आपको काफी काम देखने को मिल रहा होगा जैसे कि सामने की साइड यानि केलेंदी कुछ की साइड में आप देखेंगे तो इस साइड से जो हमारा फ्लाइ ओबर बनता हुआ आ रहा है तो उसमें रूफिंग का काम जो है वो करीब दो से तीन पिलर के आगे बढ़ चुका है और साथ में आगे की साइड में रूफिंग का काम किया जा रहा है ऐसे ही अगर आप एमसीडी टोल की साइड में देखेंगे यानि की बैक साइड में तो इधर भी आपको काफी काम नजर आने वाला है और फ्लाई ओबर के इस दूसरे स्रेगों आप देखेंगे तो यहाँ पर जो एप्रोच रोड है वो यहाँ पर आप देखेंगे तो नियर टू कंप्लीट है यहाँ लाल पत्थर की लेयर पड़ चुकी है दोनों साइड जो है क्रेस बेरियर लग चुका है बीच में डिवाइडर का काम बाकी है इसे के साथ आप आगे की साइड में देखेंगे तो हमारा जो फ्लाई ओबर का और हिस्सा है इसमें रूफिंग का काम कंप्लीट हो अगे यहाँ पर चोटा मुटा और काम बाकी है इसके बाद यहाँ पर ब्लैक टॉप हमारी यानिकि लास्ट लेयर का काम जो होना है और लेफ्ट में जो आपको रोड देखने को मिल रहा है लास्ट टाइम आपको ये भी देखने को नहीं मिलता क्योंकि लास्ट टाइम यहाँ पर अर्थवर्क किया जा रहा था और आज की डेट में इस रोड को मीठापुर से लेकर MCD टोल तक पूरी तरह से कंप्लीट कर लिया गया है और बात करें फ्लाइ ओबर की तो फ्लाइ ओबर भी यहाँ पर पूरी तरह से कनेक्ट होने में सिर्फ और सिर्फ यहाँ दो गर्डर बाकी है एक उस साइड औरे की साइड दो गर्डर को आपस में कनेक्ट करके इस पूरे फ्लाइ ओबर को भी बहुत जल्द कनेक्ट किया जाएगा एक्सप्रिस्वे के फ्लाइ ज alert के साथ बेटा पूर में आगरा कैनों के उपर एक बिरिज बनाया जा रहा है जिसमें कि यहां पाइल पिलिंग का काम कम्पलीट हो जुका है अब यहाँ पर पाइल कैप का काम चल रहा है जिनमेंसे कि यहाँ पर 4-5 पाइल कैप बनकर रेडी हो चुके हैं बहुत जल्द यहाँ पर इस पुल को तयार किया जाएगा इसकी अपडेट भी में आपको टाइम टू टाइम देता रहूँगा और इस साइड में भी आप फ्लाई ओबर के लिए रैंप बनाया जा रहा है जहां पर आप देखेंगे तो नीचे की साइड में आपको रिटैनिंग वोल की एक लाइन नजर आ रही होगी है और साथ में यहाँ पर जो है फीलिंग के लिए यहाँ पर जो बाहर से सोईल लाकर कठा करना है वो भी काम यहाँ पर किया जा रहा है बहुत जल जो इस साइड से और इस साइड से दोनों साइड से हमारा यह फ्लाई ओबर एक राइंप के रूप में बनकर आपको नजर आने वाला है और बहुत जल जो बीच का गया पर वह भी पूरी तरह से कंप्लीट होने वाला है और इन सारे होने वाले कामों की अपडेट में आपको टाइम टू टाइम देता रहूंगा इसके लिए आपको सिर्फ और सिर्फ वीडियो के एक लाइक करके अपना प्यारा सा कमेंट करना है जैसे कि हम मोटिवेट हो सके और अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक का कास्टिंग यार्ड आपको तो पता ही होगा इसके अंदर सेग्मेंट बनाए जाते हैं और यह सेग्मेंट इहां पर अभी भी आपको देखने को मिल सकते हैं लेकिन हो सकता है आने साइब वाले एक से दो महिने बाद यह सेंगमेंट को यहां पर नजर नहीं आए क्योंकि का काम साइन बाग की साइड में काफी तैजी में चल रहा है। वहाँ पर काफी जादा पिलर जो है वो बनकर ready हो चुके हैं और उन पिलर को ready होने के बाद यह से ले जाकर उन पिलर के उपर लगाया जाएगा जिससे कि हमारा एक flyover का रूफ तयार हो सके और वहाँ पर काफी तेजी में segment launching का काम चल रहा है आपने देखा होगा एक segment launcher हमारा बदन पुर्खादर गाउं के साइट से launching करता हुआ जा रहा है और एक segment launcher जो है हमारा बटला उसके साइट से इस साइट को launching करता हुआ आ रहा है दोस्तों वीडियो करीब एक महिने बाद आ रही है तो वीडियो में आपको यहां पर काफी काम देखने को मिलेगा आली काउंसे लिए के कैलेंदी कुछ तक काफी सारे नए काम हो चुके हैं वो सारी अपडेट में आपको आगे देने वाला हूँ और बात कर रहे हैं अपडेट की तो मैं आपको छोटा सा हिंट दे दूँ कि उस साइड जो है हमारा फेलिंग का काम यानि की अर्थवर्क का काम काफी तेजी में किया गया है और वहीं बात करें हम इस कास्टिंग यार्ड के अंदर की तो जब यह कास्टिंग यार्ड यहा सारा कम हो चुका है आज की इस वीडियो में दोस्तों बस इतना ही मिलेंगे अगली वीडियो में और उसमें काफी ज्यादा जानकारी हम आपको देने वाले हैं और काफी लंबी जानकारी आपको देने वाले हैं तो प्लीस वीडियो को एक लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करके जरूर जाना जिससे कि आने वाली वीडियो आपको टाइम से मिल सके पर आपके एक लाइक से हम मोटिवेट होके ऐसे ही अपडेट लेकर आते रहें मिलते हैं अगली वीडियो में तब तक के लिए बाई बाई नमस्कार टाटा जय हिंद जय भारत